अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज हम बनाएंगे dhaba style काले चने मसाले की ग्रेवी। चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ। यहाँ हमने 200 ग्राम काले चने लिए हैं। चने को अपने अच्छे से सोक करना है, कम से कम पाँच से छः घंटे। सोक करने से क्या होता है, चने अच्छे से फूल जाएंगे और इनको बॉईल होने में टाइम कम लगेगा और दूसरा डाइजेस्ट भी जल्दी हो जाता है। अब हमें चने को प्रेशर कुकर में डालना है। पानी हमें इतना डालना है चनों से ज़्यादा ऊपर ना हो। सॉल्ट डाल के इसे प्रेशर कुक कर लेंगे चार से पाँच विसल तक। अब यहाँ हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं ग्रेवी बनाने के लिए। हमने दो फाइनली चॉप्ड ऑनियन लिए हैं, चार टमाटर फाइनली चॉप्ड कर लिए हैं, एक बॉइल्ड आलू, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, ये सबको फाइनली चॉप्ड कर लिया है। एक टीस्पून garam masala powder, एक टीस्पून haldi powder, एक teaspoon red chilli powder, एक teaspoon Kashmiri red chilli powder, salt, दो टेबलस्पून Daniya powder, एक और आधा टीस्पून amchur powder, एक tsp zeera powder और थोड़े खड़े मसाले लिए हैं। अब हम एक बाउल में Kashmiri Red chilli powder, haldi powder, red chilli powder, दो टेबलस्पून Daniya powder, ये सब थोड़े पानी में घोल लेंगे। जब तक ऑनियन फ्राई होगा तब तक ये मसाले फूल जाएंगे। यहाँ हम एक कढ़ाई में हाफ कप ऑयल डाल लेंगे। इसमें खड़े मसाले और अदरक, लहसुन, हरी मिर्च ये सब थोड़ी देर डाल के फ्राई कर लेंगे। जैसे ही लहसुन कलर चेंज करने लगे वैसे ऑनियन ऐड करेंगे और इसे ब्राउन होने तक कुक कर लेंगे। अब मसाले का पेस्ट ऐड करके ऑयल छोड़ने तक इसे भुनेंगे। फिर इसमें चार चॉप टमाटो ऐड करेंगे। आप पीस के भी डाल सकते हैं। सॉल्ट ऐड करके अब इसे हम अच्छे से भूनेंगे। मसाले को ऊपर से कवर कर देंगे और आठ से दस मिनट मसाले को कुक होने देंगे। जितना अच्छे से हमारा टमाटर और मसाला पकेगा ग्रेवी में उतना ही टेस्ट आएगा। अब मसाले ने अपना ऑयल छोड़ दिया है और टमाटर भी गल गए हैं। अब इसमें एक टेबलस्पून चना डालेंगे और एक बॉयल्ड आलू और इसे मैश कर लेंगे। ऐसा करने से ग्रेवी थिक बनती है और टेस्ट भी एनहांस होता है। इसके बाद इसमें हम बाकी के बॉइल्ड चने और amchur powder, garam masala powder, zeera powder, half glass hot water डाल के इसे कुक कर लेंगे। आपने जितना ग्रेवी रखना है आप उतना हॉट वाटर ऐड करें। अब इसे ढक के आठ से दस मिनट पकने देंगे। अब इसे धनिया की पत्ती से हम गार्निश करेंगे और दो से तीन टेबलस्पून घी ऊपर से डालेंगे। अब ये रेडी है हमारा dhaba style chane masala जीरा राइस या Puri के साथ सर्व करने के लिए। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।